हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में VIX यानी वॉलेटिलिटी इंडेक्स के ऊपर बात करेंगे और यहाँ पे हम देखेंगे कि VIX का यूज करके आप ऑप्शंस में कैसे ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा कि VIX हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। VIX आपके लिए इंपॉर्टेंट है और मार्केट के लिए भी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको मार्केट से प्रॉफिट बनाना है तो आपको ये सब के बारे में इंफॉर्मेशन आना चाहिए। इससे पहले मैंने max pain, O I, O I change के ऊपर वीडियो बनाया था। बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि सर ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको सीखना ज़रूरी है क्या? इन सबको सीखना आपको ज़रूरी है अगर आप मार्केट से प्रॉफिट बनाना चाहते हैं तो। इन सबको सीखना क्यों ज़रूरी है, मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू बताने की कोशिश कर रहा हूँ। मार्केट आपका ऊपर जा रहा है, आपने गेस कर लिया कि मार्केट आपका ऊपर जा रहा है, लेकिन आपको एंट्री कहाँ पे लेना है? अगर आपने मार्केट बुलिश है वो गेस कर लिया, उसके बावजूद भी आपने अगर टॉप पे एंट्री ले लिया फिर भी आपको नुकसान होगा। और एक और चीज़ समझिए, अगर आपने गेस कर लिया कि मार्केट आपका बुल साइड की तरफ है, ऊपर जाने वाला है, तो जब भी मार्केट आपका बुल साइड की तरफ जाता है या फिर बियर साइड की तरफ जाता है यानी नीचे गिरता है, तो उसमें दो फेज होता है। एक आपका होता है फर्स्ट हाफ, एक होता है आपका सेकेंड हाफ। तो जब भी आपको एंट्री लेना, फर्स्ट हाफ में एंट्री लेना है। अगर आपने बुलिश मार्केट को प्रेडिक्ट कर भी लिया है और आप एंट्री कहाँ पे लेते हो, सेकेंड हाफ में अगर आप एंट्री लेते हो तो वहाँ पे ट्रैप होने के चांसेस आपके इंक्रीज हो जाते हैं। इसलिए आपको हमेशा, चाहे आप अपसाइड की तरफ जा रहे हैं या डाउन साइड की तरफ जा रहे हैं, हमेशा आपको फर्स्ट हाफ में एंट्री लेने की कोशिश करना है और वही आपको अच्छा खासा प्रॉफिट बना के देगा। और ये सब आप कैसे कर पाओगे? ये सब आप तभी कर पाओगे जब ये छोटे-छोटे पॉइंट को आप कंसीडर करोगे। ये सब पॉइंट को एक साथ कंसीडर करना नहीं होता है, इस सब में आपको कुछ लेवल देना होता है और उस लेवल के बेसिस पे आपको देखना होता है कि कब हमें किस पॉइंट के ऊपर बात करना है। जैसे आज हम इस वीडियो में VIX के ऊपर बात करने जा रहे हैं, तो VIX भी आपको हमेशा फोकस नहीं करना रहता। VIX जब आपका बहुत ज़्यादा लो हो जाएगा तब हम उसके ऊपर ध्यान देंगे, या फिर बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा जैसे अभी है तब हम इसके ऊपर ध्यान देंगे। आप एग्जाम्पल के थ्रू समझ सकते हैं, सब्जी का जो रेट होता है, चाहे आलू हो, प्याज हो, टमाटर हो, वो न्यूज़ में कब आता है? आइदर वो नीचे चले जाए यानी एक दो रुपये किलो बिक रहा हो, या फिर रोड पे लोग फेंक रहे हैं, उसको खरीदने वाला कोई नहीं है, तब वो न्यूज़ में आता है। आइदर उसका रेट सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये हो जाए, अस्सी रुपये हो जाए, तब वो न्यूज़ में आता है। जब वो बीच में रहता है, एवरेज में रहता है, तब कोई उसको पूछने वाला नहीं रहता है, वो न्यूज़ में नहीं आता, वो हम लोग के चर्चा का विषय नहीं रहता। तो सिमिलरली VIX भी जब एक मिड रेंज में VIX रहता है तो ये हमारे लिए कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर इसको हम कंसीडर नहीं करेंगे। VIX को हम कब कंसीडर करेंगे? जब ये बहुत ज़्यादा नीचे चले जाए या फिर बहुत ज़्यादा ऊपर चले जाए, तब हम इसके ऊपर ध्यान देंगे। तो चलिए इसको हम अच्छे तरीके से डिटेल से समझते हैं।
तो यहाँ पे हम VIX के चार्ट पे भी आएंगे और उसको हम निफ्टी से कंपेयर भी करेंगे। उससे पहले VIX से रिलेटेड जो कुछ कुछ पॉइंट है उसके ऊपर यहाँ पे हम बात करना चाहेंगे। तो अगर आप यहाँ पे देखो तो VIX को हम लोग क्या बोलते हैं, एक फियर इंडेक्स भी इसको हम लोग बोलते हैं। फियर इंडेक्स क्यों बोलते हैं वो आपको आगे समझ में आ जाएगा, लेकिन अभी आपको ध्यान रखना है कि इसको हम लोग फियर इंडेक्स भी बोलते हैं। अब यहाँ पे देखिए, जब भी VIX आपका हाई लेवल पे जाता है उस टाइम पे क्या होता है, उस टाइम पे मार्केट में वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है, बहुत ज़्यादा मार्केट आपका अपसाइड या डाउनसाइड जाने लगता है। जैसे कि अभी आपको देखने को मिल रहा होगा लास्ट 15 से 20 दिनों में आप देख सकते हैं, अप्रैल और मई मंथ 2022 का आप डेटा उठा के देख सकते हैं कि इस टाइम पे VIX आपका बहुत ज़्यादा हाई था और मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल था। ये वॉलेटाइल किसी भी रीजन से हो सकता है, उसके ऊपर हमें फोकस नहीं करना है, लेकिन वॉलेटिलिटी हाई था, VIX हाई था और जब भी VIX हाई हो तो मार्केट में बहुत ज़्यादा फियर रहता है। इसलिए VIX को हम लोग क्या बोलते हैं, फियर इंडेक्स भी बोलते हैं। यानी जब आपका VIX इंक्रीज हो, समझ आए कि मार्केट में क्या इंक्रीज हो रहा है, मार्केट में आपका फियर इंक्रीज हो रहा है। VIX को आप फियर से कोरिलेट कर सकते हैं। अगर VIX इंक्रीज होता है तो मार्केट में डर इंक्रीज होता है, उसके कारण से बहुत सारे लोग मार्केट में बाहर निकलते हैं। और जब फियर आपका इंक्रीज होता है तो क्या होता है, लोगों में भगदड़ मचता है, बहुत सारे लोग मार्केट से बाहर निकलते हैं और बहुत सारे लोग मार्केट में एंट्री करते हैं उस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाने के लिए, लेकिन बहुत सारे लोग उसमें ट्रैप होकर फंस जाते हैं। इसलिए मार्केट में हमें बहुत ज़्यादा हाई वॉलेटिलिटी के टाइम में मार्केट आपका बहुत ज़्यादा अपसाइड और डाउनसाइड देखने को मिलता है। तो इसको आप एज अ फियर की तरह भी समझ सकते हैं। उसके बाद जनरली मार्केट में क्या होता है, अगर आपका VIX अपसाइड की तरफ है यानी VIX ऊपर है तो मार्केट बहुत ज़्यादा वोलेटाइल रहेगा और मार्केट का डायरेक्शन आपका नीचे साइड की तरफ रहेगा। आप सिंपल समझ सकते हैं कि आपका मार्केट और VIX दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनेट है, यानी एक ऊपर जाएगा तो दूसरा आपका नीचे आता हुआ दिख जाएगा। मार्केट ऊपर जाएगा तो VIX नीचे, VIX ऊपर जा रहा है तो मार्केट आपका नीचे साइड की तरफ आता हुआ दिख जाएगा। वहीं जब VIX आपका कूलिंग डाउन होगा यानी VIX आपका नीचे साइड की तरफ जाएगा तो वॉलेटिलिटी कम होगा और मार्केट आपका अपसाइड की तरफ जाता हुआ दिख सकता है। इसका क्या मतलब हुआ, VIX नीचे जा रहा मतलब जो यहाँ पे हम इसको फियर से रिलेट कर रहे थे, मतलब यहाँ पे क्या होगा, फियर कम होगा और जब लोगों में डर कम होगा तो वो क्या करेंगे, वो बाइंग करना ज़्यादा प्रेफर करेंगे और बाइंग करेंगे तो मार्केट क्या होगा, मार्केट ऊपर जाएगा। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि VIX कम हुआ मतलब मार्केट में जो फियर है वो कम हुआ है, तो फियर कम होगा तो लोग बाई करेंगे, मार्केट ऊपर जाएगा। और फियर बढ़ेगा तो क्या करेंगे लोग, वहाँ पे मार्केट से निकलने के बारे में सोचेंगे, सेफ्टी फर्स्ट करेंगे। उसके बाद क्या होगा, मार्केट आपका नीचे साइड की तरफ जाता हुआ दिख सकता है क्योंकि लोग बिकवाली करेंगे। तो इसलिए आप इसको मार्केट से कोरिलेट कर सकते हैं, VIX ऊपर तो मार्केट नीचे, VIX ऊपर मार्केट नीचे, VIX नीचे मार्केट ऊपर। तो चलिए इससे रिलेटेड कुछ और पॉइंट है उसको हम समझते हैं, इसको और हम सिंपल तरीके से मार्केट से कोरिलेट करते हैं।
तो यहाँ पे अब हम VIX के लेवल्स के ऊपर बात करते हैं। जो मैंने अभी आपको डिस्कस कर रहा था कि VIX अगर मिड रेंज में रहे तो हमें ज़्यादा फोकस नहीं करना, VIX अगर बहुत कम रहे या फिर बहुत ज़्यादा रहे तब हमें यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा। तो उसी रेंज के ऊपर यहाँ पे हम बात करना चाहेंगे। तो सबसे पहले VIX अगर 9 से 13 के रेंज में है, मतलब VIX यहाँ पे बहुत कम है, मतलब मार्केट में हमें वॉलेटिलिटी बहुत कम देखने को मिलेगा। और VIX कम है मतलब क्या है, फियर मार्केट में कम है, आप इसको फियर से रिलेट कर सकते हो। फियर कम है तो मार्केट के लिए क्या होगा, मार्केट के लिए पॉजिटिव होगा, इसलिए मार्केट के लिए यहाँ पे क्या है, पॉजिटिव सेंटीमेंट है। समझ सकते हो, VIX लो मार्केट के लिए पॉजिटिव। और रेंज क्या होना चाहिए, 9 से 13 के बीच में अगर VIX है तो समझ जाइए कि मार्केट में पॉजिटिव सेंटीमेंट हमारे लिए ज़्यादा है। दूसरा, अगर VIX आपका मिड रेंज में है, 14 से 17 के बीच में है, तो इसका मतलब क्या है कि मार्केट में फियर है लेकिन वो एवरेज है, ज़्यादा डरने वाली कोई बात नहीं है। तो यहाँ पे बायर्स और सेलर्स दोनों एंट्री करते हैं और बायर्स थोड़े से ज़्यादा हावी रहते हैं क्योंकि फियर उतना ज़्यादा मार्केट में नहीं है। तो ये भी मार्केट के लिए क्या लाता है, ये भी मार्केट के लिए पॉजिटिव सेंटीमेंट लेके आता है। ओवरऑल मार्केट का सेंटीमेंट यहाँ पे क्या रहता है, पॉजिटिव साइड की तरफ रहता है। लेकिन जब आपका VIX हाई हो, 17 से ऊपर हो, 17 से 25 के बीच में, जो कि अभी हमें अप्रैल और मई मंथ में देखने को मिल रहा है 2022 में, तो इसको हम क्या मानेंगे, इसको हम हाई VIX मानेंगे। और हाई VIX मानने का क्या मतलब है कि यहाँ पे फियर बहुत ज़्यादा है। हाई VIX को आप रिलेट कर सकते हैं कि यहाँ पे जो फियर है, जो डर है, वो बहुत ज़्यादा हो गया। और जब डर बहुत ज़्यादा होता है तो क्या लोग करते हैं, लोग मार्केट से सेल करके बाहर जाते हैं और वो सेफ्टी के ऊपर ध्यान देते हैं, यानी लॉस को बचाने की कोशिश करते हैं। तो ये मार्केट के लिए क्या लाता है, मार्केट के लिए निगेटिव सेंटीमेंट लाता है, क्योंकि मार्केट में यहाँ पे फियर बना हुआ है। उसके बाद ये चीज़ आपको बहुत कम देखने को मिलेगा कि VIX आपको 25 से ऊपर निकल जाए। अगर VIX आपका 25 से ऊपर निकल जाए तो उस टाइम पे आप मार्केट में ट्रेड मत करो, क्योंकि मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है। ये हाईली वोलेटाइल मार्केट को इंडिकेट करता है और ऐसा आप बहुत कम देखोगे कि VIX आपका 25 से ऊपर निकल गया है। तो ये हाई रिस्क की मार्केट होता है और ये भी मार्केट के लिए निगेटिव सेंटीमेंट दिखाता है, क्योंकि मार्केट आपका बहुत जल्दी नीचे या ऊपर करेगा। आपका 5 से 10 मिनट में ये मार्केट आपका 100 पॉइंट का गिरावट दिखा सकता है और वहाँ से ज़बरदस्त बाउंस बैक भी दिखा सकता है 100 पॉइंट का। तो इसलिए ये जो रेंज है, इस रेंज में अगर मार्केट आता है तो आपको क्या करना, आपको यहाँ पे अवॉइड करना है। अगर आप रिस्क लेने के बारे में सोच रहे हैं तो आप यहाँ पे डीप ओटीएम में जा सकते हैं, जहाँ पे प्रीमियम कम हो वहाँ पे आप रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि मार्केट अगर मूव करता है तो वहाँ तक भी पहुँचता हुआ दिख सकता है। लेकिन यहाँ पे अगर आप डीप ओटीएम पे भी जाएंगे तो प्रीमियम आपको ज़्यादा देखने को मिल सकता है। तो ये सब चीज़ है, इन सब लेवल को आपको ध्यान रखना, मैं क्लियर कर देता हूँ ताकि आपको ये सारा लेवल ध्यान रखना। इसका आप चाहो तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, इसको सेव करके रख सकते हो। VIX का जो रेंज है उस रेंज में आता है तो उसका क्या मतलब होता है, उम्मीद करते हैं कि आपको क्लियर समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि VIX का मार्केट के साथ क्या कोरिलेशन है। यहाँ पे आप इसको भी टेबल के जरिए समझ सकते हैं, आप चाहो तो इसका भी स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो। तो इसको पहले समझ लेते हैं। अगर मार्केट आपका ऊपर जा रहा और VIX आपका नीचे आ रहा, ये क्या बताता है? ये हमें बताता है कि मार्केट आपका बुलिश मार्केट है, यानी यहाँ पे हमें पॉजिटिव सेंटिमेंट मिलता है मार्केट के लिए। दूसरा, अगर मार्केट आपका नीचे जा रहा है, ठीक है, VIX स्टेबल है, VIX स्टेबल है मतलब मार्केट में जो फियर है वो एक जगह पे रुका हुआ, फियर इंक्रीज नहीं हो रहा, उसके बावजूद भी अगर मार्केट नीचे जा रहा मतलब यहाँ पे मार्केट बहुत जल्द बाउंस बैक करेगा। ये सही टाइम होता है जब आप एक्यूमुलेट करो, जब आप बाई करो। और यहाँ पे आप चाहो तो लॉन्ग टर्म के लिए भी बाइंग कर सकते हो या शॉर्ट टर्म के लिए भी बाइंग कर सकते हो। तो ये भी मार्केट के लिए क्या रहता है, बुलिश सेंटिमेंट लेके आता है मार्केट के लिए। लेकिन जब आपका मार्केट भी ऊपर जा रहा हो और VIX भी ऊपर जा रहा हो, मतलब मार्केट में फियर इंक्रीज हो रहा है और मार्केट भी ऊपर जा रहा है, मतलब बहुत जल्दी लोग क्या करेंगे, प्रॉफिट बुक करेंगे, उसके बाद मार्केट आपका नीचे साइड की तरफ जा सकता है। VIX बढ़ने के साथ साथ मार्केट बहुत देर तक ऊपर नहीं जा सकता, उसको अल्टीमेटली नीचे आना ही पड़ेगा। और ये क्या रहता है, ये हमारे लिए बेयरिश साइन देता है, यानी मार्केट के लिए ये निगेटिव रहता है। उसके बाद अगर मार्केट आपका नीचे जा रहा और VIX इंक्रीज हो रहा तो ये वाइस वर्सा है, VIX इंक्रीज हो रहा, मार्केट नीचे जा रहा, मतलब मार्केट और नीचे जा सकता है और ये बेयरिश साइन होता है, यानी मार्केट के लिए निगेटिव साइन होता है। तो इस तरह से भी आप इस टेबल को समझ सकते हैं और ज़्यादा क्लियरिटी से यहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा। तो इस तरीके से सिंपल तरीके से आपको बहुत कम जगह बताया जाएगा, जो भी बताएगा वो आपको पेड कोर्स में बताएगा, फ्री में आपको कोई नहीं बताएगा। मैंने दो टेबल में सिंपल तरीके से आपको समझा दिया। बहुत लोग आपको बताएंगे कि आप समझ लीजिए कि VIX ऊपर जा रहा है तो मार्केट आपका नीचे जाएगा, बस VIX और मार्केट का यही कोरिलेशन होता है। लेकिन इसके बावजूद भी मार्केट और VIX में बहुत सारा कोरिलेशन होता है, यहाँ पे आप देख के समझ सकते हैं। तो इस तरीके से हम आपको डिटेल तरीके से बताते हैं और यहाँ पे और भी हम डिटेल में जा रहे हैं, हम चार्ट पे भी आते हैं और वहाँ पे भी हम और अच्छे तरीके से आपको समझाने की कोशिश करते हैं किसके जरिए आप ऑप्शंस में कैसे ट्रेडिंग कर सकते हैं, कैसे ट्रेडिंग डिसीजंस आप इसके जरिए ले सकते हैं, वो भी आपको यहाँ पे समझना जरूरी है। तो चलिए उसको भी समझते हैं। चार्ट पे चलने से पहले यहाँ पे एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपका VIX कूलिंग डाउन हो रहा हो, ठीक है, तो इस टाइम पे आपको क्या ट्रेडिंग डिसीजंस लेना ऑप्शंस में, यहाँ पे आपको क्या करना, ऑप्शंस राइटिंग करना, यानी ऑप्शन सेल करना। क्यों सेल करना? क्योंकि अगर आपका VIX नीचे आ रहा है तो प्रीमियम भी बहुत फास्ट डिके करता है। तो उस टाइम पे क्या होगा, अगर आप ऑप्शन सेल करेंगे तो वहाँ पे आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिलेगा। इस टाइम पे अगर आप ऑप्शंस बाई करेंगे और प्राइस में मूवमेंट भी आता है आपके फेवर में, फिर भी आपको नुकसान हो सकता है, क्योंकि VIX के साथ साथ प्रीमियम भी बहुत फास्ट डिके करता है। और जब आपका VIX अपसाइड की तरफ जा रहा हो उस टाइम पे आप क्या कीजिए, उस टाइम पे आप ऑप्शंस को बाई करना प्रेफर कर सकते हैं, क्योंकि जब VIX इंक्रीज होता है उसके साथ साथ प्रीमियम भी आपका इंक्रीज होता चलता है। तो जब आपका VIX इंक्रीज हो रहा उस टाइम पे ऑप्शंस बाइंग आप प्रेफर कर सकते हैं, जब आपका VIX डिक्रीज हो रहा उस टाइम पे आप ऑप्शन सेलिंग ज़्यादा प्रेफर कर सकते हैं।
तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए, देख सकते हैं ये आपका निफ्टी का आवरली चार्ट, और यहाँ पे हम कुछ एग्जाम्पल के थ्रू निफ्टी और VIX का जो रिलेशन है उसको समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए ये डेट कब का है, ये डेट है आपका ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल को। ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल को क्या हुआ, निफ्टी आपका गैप डाउन ओपन हुआ और उसके बाद निफ्टी आपका नीचे साइड की तरफ ही जा रहा है फर्स्ट थ्री आवर्स में। ये आवरली कैंडल इसलिए फर्स्ट तीन आवर में ये नीचे साइड की तरफ जा रहा है। अब हम VIX को सेम डेट में देखते हैं, सेम टाइम पे VIX यहाँ पे कैसा रिएक्शन दे रहा है। तो यहाँ पे सेम डे आप देख सकते हैं ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल को VIX आपका अप साइड की तरफ जा रहा है, देख सकते हैं पहला एक दो तीन कैंडल VIX आपका ऊपर साइड की तरफ जा रहा है। जबकि यहाँ पे हमने मार्केट में क्या देखा था ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल को, यहाँ पे हमने निफ्टी में देखा था कि निफ्टी आपका गैप डाउन खुला था और आपका नीचे साइड की तरफ ही जा रहा, तो मार्केट नीचे जा रहा और VIX ऊपर जा रहा। इसका क्या मतलब है, जो कि मैंने आपको यहाँ पे टेबल बताया था, हम वापस से इस पे आते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे आपका हो रहा है कि VIX राइज कर रहा है, यानी VIX आपका अप साइड की तरफ जा रहा है और मार्केट आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा है। यानी ये मार्केट के लिए क्या लाता है, ये मार्केट के लिए बियरिश सेंटीमेंट लाता है। उसके बाद देखिए मार्केट आपका कहाँ जा रहा है, मार्केट आपका और नीचे साइड की तरफ ही जाता हुआ दिख रहा। मार्केट के लिए निगेटिव सेंटीमेंट था, मार्केट यहाँ पे पूरे दिन आपका नीचे साइड की तरफ ही गया है। तो इस तरीके से आप मार्केट के सेंटीमेंट को आप पता कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं पहला तीन कैंडल के बाद हमने VIX के जरिए देख, देख लिया कि मार्केट आपका नीचे साइड की तरफ ही जा रहा है। तो यहाँ पे आप जो भी कॉल लोगे क्या करोगे, अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड करोगे तो पुट ऑप्शंस बाई करना प्रेफर करोगे, या नहीं तो सेलिंग करते हो तो यहाँ पे आप क्या करोगे, कॉल ऑप्शंस को सेल करना ज़्यादा प्रेफर करोगे या नहीं तो फ्यूचर्स में सेल करना ज़्यादा प्रेफर करोगे। तो इस तरीके से आप ऑप्शंस में इसको देख के ट्रेडिंग ले सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं VIX भी आपका ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल को पूरे दिन आपका अपसाइड की तरफ ही दिखाया, देख सकते हैं पूरे दिन यहाँ पे आपका ग्रीन कैंडल का ही फॉर्मेशन हुआ है। तो इस तरीके से आप इंडिया VIX और फिर निफ्टी का रिलेशन आप फाइंड कर सकते हैं। इंडिया VIX को अगर आप चार्ट पे ऐड करना चाहते हैं तो आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो नाम है वो इंडिया VX के नाम से आप अपने ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे खोज सकते हैं। किसी के भी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे आपको मिल जाएगा। Upstox हो, Zerodha हो, एंजल हो या फिर और दूसरा किसी का भी आपका ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म हो, उन सब में आपको ये अवेलेबल हो जाएगा, वहाँ पे आप इसको देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे एक और एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। अब देखिए ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अप्रैल को मार्केट गैप अप ओपन हुआ है और मार्केट आपका ऊपर साइड की तरफ जा रहा है। पहला तीन कैंडल यहाँ पे हमने देख लिया। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, हम VIX को देखते हैं कि VIX इसके रिलेटेड कैसा मूव दिखा रहा है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अप्रैल को। तो यहाँ पे हम आते हैं ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अप्रैल को। यहाँ पे देखिए VIX आपका रेंज में ही ओपन हुआ, उसके बाद आपका यहाँ पे VIX नीचे साइड की तरफ जा रहा। पहला तीन कैंडल को अगर हमने देखा है तो VIX नीचे जा रहा, मार्केट ऊपर जा रहा। इसका क्या कोरिलेशन है, चलिए हम वापस से पीपीटी पे आते हैं, देखते हैं कि VIX आपका यहाँ पे कूल डाउन हो रहा, VIX आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा और मार्केट ऊपर जा रहा, यानी ये मार्केट के लिए क्या साइन दे रहा, मार्केट के लिए ये आपका बुलिश साइन दे रहा है। तो यहाँ पे हम वापस से निफ्टी के चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जाना प्रेफर करेंगे, चाहे आप फ्यूचर्स में बाई कर लो या कॉल ऑप्शंस बाई कर लो या फिर पुट ऑप्शंस सेल कर लो। यहाँ पे आपके पास डिफरेंट ऑप्शंस रहेगा उस दिन मार्केट में रिएक्ट करने के लिए। तो इस तरीके से आप VIX और मार्केट को देख के आप रिलेशन फाइंड कर सकते हो, उसके बेसिस पे आप चाहो तो ट्रेड ले सकते हो। तो इस तरीके से आपको और भी बहुत सारे एग्जाम्पल मिल जाएंगे। तो इसके जरिए आप VIX को देखते हुए मार्केट में ट्रेड कर सकते हो, अपने ट्रेडिंग पोजीशंस ले सकते हो और अपने एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज कर सकते हो। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट या कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, वहां पे आपका प्रॉपर आंसर किया जाएगा। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।